Brought to you by Infinix.
Infinix smartphones पे आ रही है सेल फिर एक बार। पगली सेल अभी बाकी है।
पहली सुर्खी उत्तराखंड में हुई बहुत दुखद घटना से जुड़ी है। आज सुबह केदारनाथ के पास एक हेलीकॉप्टर क्रैश हो गया। कुछ देर बाद इस दुर्घटना पर अपडेट आया कि इसमें सवार पायलट समेत सात लोगों की मौत हो गई। यह हेलीकॉप्टर केदारनाथ धाम से तीर्थयात्रियों को लेकर गुप्त काशी की ओर जा रहा था। दुर्घटना पर प्रधानमंत्री मोदी, गृह मंत्री अमित शाह और दूसरे गणमान्य नागरिकों ने दुख जताया। उत्तराखंड के मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने हादसे की जांच के आदेश दिए। क्रैश हुआ हेलीकॉप्टर आर्यन एविएशन कंपनी का था। हादसे की वजह मौसम का खराब होना बताया जा रहा है। उत्तराखंड डीजीपी के मुताबिक हेलीकॉप्टर के पायलट ने भी खराब मौसम की जानकारी दी थी। अगली सुर्खी फसलों और किसानों से जुड़ी है। खबर पर पहुंचने से पहले हमें एक टर्म समझना होगा जिसे एमएसपी यानी मिनिमम सपोर्ट प्राइस कहते हैं। हिंदी में इसे न्यूनतम समर्थन मूल्य कहा जाता है। ये एक तरह से किसानों के फसल के मूल्य की गारंटी है। सरकार की ओर से किसानों को कुछ फसलों पर दाम की गारंटी दी जाती है और इसे ही एमएसपी कहा जाता है। अगर कभी बाजार में फसलों की कीमत ज़्यादा गिर जाती है तब भी केंद्र सरकार न्यूनतम समर्थन मूल्य पर किसानों से फसल खरीदती है। इससे किसानों को नुकसान से बचाया जाता है। न्यूनतम समर्थन मूल्य की घोषणा सरकार की ओर से कृषि लागत एवं मूल्य आयोग की सिफारिश पर साल में दो बार रबी और खरीफ के मौसम में की जाती है। अब बात इससे जुड़ी खबर की। आज यानी 18 अक्टूबर को केंद्र सरकार ने रबी की फसलों के लिए एमएसपी में बढ़ोतरी का ऐलान कर दिया। केंद्र सरकार ने गेहूं और दालों के साथ साथ रबी की छह अन्य फसलों की एमएसपी में एमएसपी में इजाफा किया है। सरकार ने गेहूं की एमएसपी में एक सौ दस रुपए, जौ की एमएसपी में सौ रुपए, चने की एमएसपी में एक सौ पांच रुपए, मसूर में 500, सरसों में 400, कुसुम के एमएसपी में दो सौ नौ रुपए की वृद्धि की है। अगली सुर्खी भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड के अध्यक्ष से जुड़ी है। पूर्व भारतीय क्रिकेटर और उन्नीस सौ तिरासी की वर्ल्ड कप विजेता टीम के सदस्य रोजर बिन्नी बीसीसीआई के नए अध्यक्ष बन गए हैं। आज मुंबई में हुई बीसीसीआई की वार्षिक बैठक में रोजर बिन्नी को बोर्ड का छत्तीसवां अध्यक्ष चुना गया। अब बीसीसीआई के पूर्व अध्यक्ष हो चुके सौरव गांगुली ने नए अध्यक्ष रोजर बिन्नी को बधाई देते हुए कहा कि जो नया ग्रुप सेलेक्ट हुआ है वो चीज़ों को आगे बढ़ाने का काम करेगा। बीसीसीआई अच्छे हाथों में है, भारतीय क्रिकेट मजबूती के साथ आगे बढ़ रहा है। फिलहाल बीसीसीआई में हुए अंदरूनी बदलावों के बीच भारतीय टीम से जुड़ी एक और अहम बात सामने आई। बीसीसीआई के सचिव जय शाह ने साफ कर दिया है कि भारत साल 2023 में एशिया कप के लिए पाकिस्तान का दौरा नहीं करेगा। पहले कयास लग रहे थे कि टीम इंडिया इस सीरीज के लिए पाकिस्तान का सफर कर सकती है।
अगली सुर्खी का संबंध interpol से है। ये है क्या, पहले इसे समझते हैं। दरअसल interpol एक अंतर्राष्ट्रीय पुलिस संगठन है। इस संगठन के दुनिया भर में एक सौ पंचानवे देश सदस्य हैं। ये देश एक सिक्योर नेटवर्क के जरिए interpol के डेटाबेस का इस्तेमाल करते हैं। संदिग्ध अपराधियों और फर्जी दस्तावेजों से जुड़ी जानकारियां अपलोड करते हैं। अब interpol करता क्या है? interpol के दो मुख्य काम हैं। पहला, सेंट्रलाइज्ड क्रिमिनल डेटाबेस को मेंटेन करना। हर देश का अपना नेशनल सेंट्रल ब्यूरो होता है। ये ब्यूरो interpol के डेटाबेस से जुड़े होते हैं। इन्हें अपराधियों और अपराधियों की पहचान के लिए डेटाबेस की इजाजत होती है। interpol का दूसरा काम नोटिस जारी करने से जुड़ा हुआ है। interpol अलग-अलग कलर के नोटिस जारी करता है, जैसे मिसिंग पर्सन के केस में येलो नोटिस, लावारिस लाश मिलने की स्थिति में ब्लैक नोटिस, खतरे की चेतावनी देने के लिए ऑरेंज नोटिस और वांटेड लोगों की तलाश या गिरफ्तारी के लिए रेड नोटिस जारी किया जाता है। आज इसी interpol की दिल्ली में बैठक हुई। ये बैठक 18 अक्टूबर से 21 अक्टूबर तक चलेगी। इसमें एक सौ पंचानवे देशों के मेंबर हिस्सा ले रहे हैं। भारत में यह बैठक 25 बरस के बाद हो रही है। इस सभा को संबोधित करते हुए प्रधानमंत्री मोदी ने आतंकवाद के खिलाफ दुनिया भर में एकजुटता पर जोर दिया, साथ ही साइबर क्राइम को बड़ा खतरा बताया। interpol की इस सभा में Pakistan की फेडरल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी के महानिदेशक मोहसिन भट्ट भी शामिल हुए। जब पत्रकारों ने उनसे पूछा कि क्या वे अंडरवर्ल्ड don dawood ibrahim और लश्कर तैयबा के प्रमुख हाफिज सईद को भारत को सौंप देंगे, तो इसका जवाब देने से उन्होंने इनकार कर दिया।